ପ୍ରତିଥର ଆମ ସହିତ ଜଣେ ବିଶେଷ ଅତିଥି ଥାଆନ୍ତି ଯାହାଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ପ୍ରସଙ୍ଗକୁ ନେଇକି ଆଲୋଚନା କରିଥାନ୍ତି। ତେବେ ଆଜି ମଧ୍ୟ ଆମ ସହିତ ସେମିତି ଜଣେ ଅତିଥି ଅଛନ୍ତି, ବିଶେଷ ଅତିଥି ଅଛନ୍ତି, କେନ୍ଦ୍ର ବୟନଶିଳ୍ପ ତଥା ରେଳ ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀମତୀ ଦର୍ଶନା ଜାରଦୋଶ। मैम, आपको तो पहले स्वागत करना चाहूँगा। Odisha तो आप घूम चुकी हैं अब तक, आस्का लोकसभा चुनाव क्षेत्र में जाके घूमी हैं और गंजाम जिला के अलग अलग जगहों में घूमी हैं। तो मैम, समय आपके पास कम है, इसीलिए हम जल्दी जल्दी से आपको कुछ क्वेश्चन या प्रश्न पूछेंगे। पहली बात तो ये, आप सूरत लोकसभा चुनाव क्षेत्र से बिलोंग करती हैं, वहाँ से तीन बार, मैं अगर सही बोल रहा हूँ तो तीन तीन बार सांसद भी रह चुकी हैं और आपके दक्षता और अभिज्ञता को लेकर आपको रेल मंत्रालय और बयन शिल्प मतलब टेक्सटाइल्स मिनिस्ट्री का दायित्व भी मिला है। मोदी जी ने आपके ऊपर आस्था प्रकट किया है। तो आपको पहला सवाल रहेगा कि Odisha आप आई और Odisha के लोगों से भी मिली, यहाँ के बीजेपी नेताओं से मिली और अलग अलग जो जगहों में घूमी, तो यहाँ पे आपको क्या लग रहा है, देख के क्या लग रहा है कि यहाँ पे जो केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, लोक कल्याणकारी योजना जो बोला जाता है केंद्र सरकार की तरफ से, पक्का घर का योजना हो या बिजली की योजना हो, पानी की योजना हो, यहाँ पे कैसा देख रही हैं, कैसे चल रहा है ये सब योजनाएं?
सभी को नमस्कार, जय जगन्नाथ। वैसे तो माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में जो जिम्मेदारी मुझे मिली मंत्रालय के तौर पे, आज एक साल हुआ और एक साल के सेलिब्रेशन में आप लोगों के साथ रही, आप लोगों के बीच में रही। तो जो प्रधानमंत्री की सोच है अंत्योदय तक हमारी योजना को पहुंचाना, जन कल्याणकारी योजनाओं को लेकर जाना, और ऐसे समय में जब आज़ादी मिले हुए हमें पचहत्तर साल हुए, तो ये दोनों डबल सेलिब्रेशन है। प्रधानमंत्री जी की सरकार ने आठ साल पूरे किए, मैंने एक साल कंप्लीट किया, आज़ादी का पचहत्तरवां साल। तो ऐसे साल में ईस्ट और वेस्ट दोनों का मेल अच्छा होना चाहिए।
जी।
जिस तरह से वो बोलते हैं कि सोमनाथ और जगन्नाथ दोनों में मेल है, उसी तरह पे डेवलपमेंट के नाम पर हम जो राजनीति करते हैं या तो हम लोग विकास करते हैं तो उसके बारे में बातें होनी चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने सबका साथ, सबका विकास और सबके प्रयास से चार राज्यों के चुनाव के बाद में लोगों का विश्वास हासिल कर दिया।
जी। विश्वास हासिल किया।
अब का समय है सबके प्रयास का, तो उसके सबके प्रयास में, सब लोगों के प्रयास में सभी मंत्रालय का प्रयास भी आता है, हम लोगों की भी जिम्मेदारी आती है। दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के हम सदस्य है, पहले कार्यकर्ता है और कार्यकर्ता के नाते हमारी जिम्मेदारी यही बनती है कि हम लोग लोगों तक सच्ची बातें, अच्छी बातें पहुंचाएं। जिसमें आपने सवाल किया कि जो जन कल्याणकारी योजना तेरह योजना थी, जिसके कारण प्रधानमंत्री जी ने जो आठ साल सफलतापूर्वक पूरे किए, उसका प्रभाव बहुत रहा लोगों के जीवन धोरण के ऊपर, उसके जीवन में बदलाव लाने के लिए।
जी।
सबसे बड़ी योजना थी वैक्सीनेशन योजना, वैक्सीन दी दे जाना, जो कोरोना के समय में दो साल सबके पूरी दुनिया के बीच है, इसमें 200 करोड़ से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लग जाना और इसमें Odisha भी आ जाता है, दो डोज लग जाना, दो डोज के बाद में सिक्सटी अप वाले को प्रिकॉशन डोज लगाना, बारह से अठारह साल के बच्चे को भी लगाना।
कोरोना के समय में।
तो लोगों को पता है कि ये वैक्सीन प्रधानमंत्री जी ने लगवाई, हमारे साइंटिस्टों ने बनाई, जो कभी-कभी वैक्सीन आते आते दस साल पंद्रह साल लग जाता था, इसमें हमारे साइंटिस्टों ने वैक्सीन बनाई भी, लगाई भी, बाकी देशों में भी पहुंचाई और हमारे लोग भी सुरक्षित हुए वो वैक्सीन के साथ में।
मतलब मतलब आत्म आत्मनिर्भर भारत का
तो हम लोग जो जो वैश्विक स्तर पर प्रधानमंत्री जी ने हमारी एक इमेज बनाई है, तो अपने तिरंगा का मान बढ़ाया है, वो बहुत अच्छे से हम लोग ने साबित कर दिया है कि जिस तरह से यूक्रेन वॉर में गंगा ऑपरेशन तहत जो हमारे पड़ोसी देशों के बच्चे को भी लाया गया, उसी तरह जो तिरंगा का शान बढ़ी है, हम लोग ये आज़ादी का अमृत महोत्सव के वर्ष में पूरे देश में पंद्रह अगस्त को सभी जगह पे तिरंगे से अपना मान बनाएंगे, सम्मान बढ़ाएंगे।
जी। जी।
बाकी योजना की बात आई तो तीन योजना सबसे बड़ी रही। हमारा देश कृषि प्रधान देश है और कृषि के साथ में अपने किसान जुड़े हुए हैं, उनकी आय दोगुना करने का संकल्प हमने किया है। और किसान सम्मान निधि के नाते जब हम लोगों ने तय किया कि उनको आपदा के समय या तो उनको एक से ज़्यादा क्रॉप लेना है और उनको अपने आप को आगे बढ़ाना है, तो उनको सम्मान निधि के तौर पर तेरह हफ्ते दिए गए दो दो हज़ार के, तो वो किसानों को छब्बीस हज़ार रुपये मिले और जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र से मिले, जिसमें कोई भी बीच वाला नहीं रहा।
लेकिन मैडम
तो इसमें ये योजना में भी यहाँ पे राजनीति की शुरुआत होती है कि यहाँ जो सरकार को जितने लोगों का, किसानों का रजिस्ट्रेशन करना चाहिए, जो प्रोड्यूसर कंपनी बनानी चाहिए, उनको अवेयरनेस करनी चाहिए, वो नहीं हुई है।
हाँ।
लेकिन मुझे एक जगह पर कोडला में जानने को मिला, जहाँ प्रशासनिक प्रशासन ने तो मुझे सहयोग नहीं किया, लेकिन उन्होंने आंकड़े जरूर रजू किए मेरे पास में।
हाँ।
वहाँ उन्होंने बताया कि अट्ठाईस हज़ार किसानों के अकाउंट में पैसे आए। तो मतलब ये पैसा पीएम सम्मान निधि तो प्रधानमंत्री ने करी है, तो ये किसानों तक ये बात पहुंचाना जरूरी है कि ये योजना केंद्र सरकार की है, ना तो इसमें कोई राज्य सरकार का रोल है, न कुछ नहीं।
पीएम किसान योजना। हाँ।
और चारों जिलों में गई, वहाँ पे काफ़ी किसानों के अकाउंट में पैसे जमा हुए, लेकिन बहुत सारे का रजिस्ट्रेशन बाकी है।
हाँ।
जिस तरह से दूसरी योजना आती है आयुष्मान भारत योजना, आयुष्मान भारत योजना में भी हम हम लोगों को जो गरीबों को जो दवाई चाहिए उसके लिए भी यहाँ अलग नाम से शुरू कर गई।
यहाँ पे तो लागू नहीं हुआ अभी। हाँ।
पीएससी और सीएससी सेंटर के अंदर ना तो डॉक्टर पूरे हैं, ना तो स्टाफ अच्छा है, ना तो इतनी दवाई अच्छी है। और जो जन औषधि योजना के माध्यम से हम लोगों ने सस्ती दवाई करी है, ना तो इसका यूज़ होता है। तो वहाँ पे मैंने दो तीन जगह पे जहाँ पे भी मुख्यमंत्री जी का होम टाउन है, वहाँ हिंजली में हम लोगों ने ऐसे जन औषधि केंद्र के ऊपर महिलाओं के साथ संवाद किया। तो वहाँ ये योजना में वो महिला चला रही थी, वहाँ पे काफ़ी एनजीओ के साथ कुछ महिला आई थी, जिसको पता चला उस दिन पहली बार कि दस रुपये में आपको सैनिटरी नैपकिन्स मिलते हैं, जो स्वच्छता से जुड़ी हुई बात है। तो वो खुश हो गई, क्योंकि हम लोग मंदिर में भी जाते हैं तो दस रुपया चढ़ाते हैं। तो इसके साथ में और भी सारी बहुत दवाई है, हैं जो डब्ल्यू एच ओ के मापदंड से है, जो लोगों को उपलब्ध नहीं होती। जहाँ मैं वैक्सीन सेंटर में आज गई, आ, आ, उसी जगह पे भी आज ऐसा हुआ कि जब वैक्सीन के बाद में पैरासीटामोल दिए जाती है तो उनको नहीं मिली।
हाँ।
उन्होंने बोला अगर वो बुखार आएगा तो उनको देंगे। तो मतलब हमारे यहाँ का डिफरेंस मैंने देखा कि हमारे यहाँ जब कोई वैक्सीन लगाने आता है उसके हाथ में पैरासीटामोल जली जाती है।
तो कहीं ना कहीं मैडम यहाँ पे मतलब जो केंद्रीय योजनाएं हैं यहाँ पे वो मतलब भटक रही हैं यहाँ पे।
नहीं, भटक नहीं रही, नाम ही बदल दिया है, समझ लिए, समझ लो वो अब कोई भी सरकार की योजना में, केंद्र सरकार की योजना में जब प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री थे तो उनको पता था।
नाम ही
108 की योजना जब गुजरात में चली तो योजना केंद्र सरकार की अपोजिशन की थी, लेकिन उन्होंने अपना जो स्टेक था वो डालकर उन्होंने ये योजना शुरू कर ली थी।
हाँ।
तो इसी तरह होता है, सिक्सटी परसेंट पैसे जो होते हैं केंद्र सरकार के और बाकी का जो रोल होता है राज्य सरकार का, तो वो पूरी पूरा का पूरा अपने नाम चढ़ा देना, लोगों को भ्रमित करना, ये आदत हो गई है यहाँ पे।
केंद्र सरकार की होता है फोर्टी परसेंट। हम्म। प्रधानमंत्री आवास
तो सब प्रधानमंत्री आवास में कल मैं जहाँ गई तो वहाँ आस्का सीट के ऊपर हमारा जो चुना हुआ प्रतिनिधि है उसने चौदह सौ लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाया था।
जी।
वहाँ उसके अकाउंट में दो लाख बीस हज़ार रुपये जमा थे। और जब वो महिला के घर पे मैं गई तो वो जैना ने उसका नाम भी मुझे पता है, तो वो रश्मि जैना ने मुझे बताया, उसने बोला मेरे घर में आई है, प्रधानमंत्री जी का आभार मानेंगे, और वो बहुत खुश है कि महिला के नाम पर घर है। अब देखो, जब तक ये चीज़ें भी प्रधानमंत्री ने शुरू करी कि महिला को सशक्तिकरण देना है, जैसे सबसे ज़्यादा महिला मंत्री इस सभा इस समय में है, सबसे ज़्यादा महिला सांसद है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन में महिला का नेतृत्व है, और महिला को सशक्तिकरण के देने के लिए घर का घर देने का सपना हम लोगों ने किया। इसके साथ में जुड़ी हुई दूसरी योजना आती है जो कुपोषित बच्चे को आ, हम लोगों को स्वस्थ बनाना, स्वस्थ समाज की, तो पोषण अभियान, तो ये भी हमारे डिपार्टमेंट से चलती है यो योजना।
पोषण अभि पोषण अभियान।
तो yellow card, red card, green card, उसके बारे में लोगों को पता ही नहीं है।
लेकिन यहाँ पे लेकिन मैडम यहाँ पे तो सरकार बोल रही है कि हम महिला सशक्तिकरण कर रहे हैं, महिलाओं के महिला ही हमारी पहली प्रायोरिटी है, हम थर्टी थ्री परसेंट।
नहीं नहीं, ऐसा होता तो गंजाम जिले से इतने सारे लोग सूरत नहीं आते। सूरत में जब वो टेक्सटाइल के लिए काम करने आते हैं, जिन्होंने अपनी कर्मभूमि बनाई है, वहाँ आज एक गांव ऐसा नहीं गया कि जहाँ मुझे सूरत का बंदा नहीं मिला, जहाँ उसने घर पे जाके गुजराती खाना सीखकर मुझे खाना नहीं खिलाया।
हाँ।
तो ये चीज़ तो है कि हमारे यहाँ जो विकास हुआ है, हमारे यहाँ जो डिफरेंट है, उनको दिखाई देता है। हम लोगों ने कभी ऐसा नहीं किया कि पूरे भारत को एक भारत श्रेष्ठ भारत के नाते हम लोगों ने जैसे बनाने का सोचा है उसी तरह काम करते हैं। सबसे बड़ा प्रशासन को प्रताड़ित करने का जो जैसे जिम्मा ले रखा है। यहाँ पे कोई भी मंत्री, मुझे नहीं लगता कि स्टेट के कोई मंत्री ज़्यादा फील्ड में जाते होंगे या उसका ब्यौरा लेते होंगे या रात ठहरते होंगे। जो गरीबों की बात करते हैं वहाँ ठहरने की तो बात ही नहीं आती, क्योंकि एक भी गेस्ट हाउस मुझे ऐसा नहीं मिला जो ठीक हो, जहाँ वो रह पाए और वहाँ से वो बाकी लोगों की समस्या जान पाए। जहाँ मैं गई थी मेरे पास फोटो भी है ना, तो कलेक्टर आया वहाँ से उसका कमोड का वो, वो निकाल दिया था, जैसे टेम्पर टेम्पररी वो सब बंद कर दिया गया था, एसी बंद कर दिया।
बंद कर दिया गया था।
मैं एक रूम में बैठी थी, वहाँ के अंदर पंखा भी बंद हो गया, लेकिन हमने अपनी मीटिंग करी, लोगों को समझाया, लोगों से बातें करी।
हाँ।
वो एक लड़की मिलने आई थी मुझे कि नहीं नहीं मैंने बहुत अच्छे से सिद्धि हासिल की है, मैं पढ़ना चाहती हूँ। तो कन्या खेड़ों के, के लिए इतना काम होता है, महिला जो आबादी के अहदे है तो सब महिला भी जानती है, महिला जितनी भी मिली उसको पता है, उसको प्रधानमंत्री, एक भी महिला ऐसी नहीं मिली जो प्रधानमंत्री को नहीं पहचानती थी। लेकिन प्रधानमंत्री हर दफ़ा उनके साथ नहीं रहते, लेकिन उसके आसपास वाले लोग जो उनको भ्रमित करते रहते हैं। तीसरी योजना जो सबसे बड़ी देखी मैंने, हर घर को जल देना, नल के हिसाब से पूरे पोस्टर लगे हैं मुख्यमंत्री के।
हाँ। हाँ।
अरे भाई, कांग्रेस के शासन में भी नहीं हुआ, किसी के शासन में नहीं हुआ। जब प्रधानमंत्री जी ने अपने मंत्रालयों में पहली बार जल मंत्रालय का स्थान दिया गया, नए मंत्री बनाए गए और वहाँ पे वो तय किया गया कि हर घर को जल चाहिए, तो ये योजना यहाँ थी नहीं, तो वो भी अपने नाम चढ़ा दी।
स्थान दिया गया।
तो मैं तो मैं पूरी लिस्ट मेरे पास पड़ी है कि जितने भी केंद्र सरकार का रोल है या तो उसका जो योगदान है उनको इग्नोर करके वो योजना अपने नाम करके लोगों को भ्रमित करके ये किया गया है।
यहाँ हमेशा बीजेपी भी बोलती है, आपकी पार्टी ही बोलती है कि हाईजैक कर रहे हैं, हाईजैक कर रहे हैं। ये आपको मतलब इस इसमें
नहीं नहीं, हम तो बोल बोल के, हम तो सबसे बड़ी माउथ मीडिया, प्रधानमंत्री जी बोलते हैं महिला है और हमारी कार्यकर्ता है, इतनी बड़ी फौज है, भारतीय जनता पार्टी के समर्थक बहुत सारे सारे लोग हैं, अपना तिरंगा अपना झंडा लेके चले जाएंगे, लोगों को बोलेंगे तब पता चलेगा। कई जगह पे हमारे चुने हुए प्रतिनिधि है, इसके ऊपर केस कर देना, उसके बताए हुए लोगों को रजिस्ट्रेशन नहीं देना, उन लोगों की प्रायोरिटी नहीं देना। कल तो ऐसा हुआ कि वो फंड लैप्स हो गया, मतलब उन्होंने ठीक से रजिस्ट्रेशन नहीं करने के, मतलब स्थानिक प्रशासन और जो अधिकारियों के साथ मिलकर उनकी जो राजनीति चलती है वो ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है, वो पता चल जाएगा।
मतलब पार्टी का आदमी, बीजेडी का आदमी होगा तो उसका ही उसको ही मिलेगा।
तो जो क्षेत्र में होता है वो मेरे ध्यान में आ गया कि जहाँ पे मैं, जो मेरा मंत्रालय है, मैं सबसे उसकी बात करूँगी। टेक्सटाइल मंत्रालय में हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट के आर्टिजन तो जो होते हैं उसका मैंने देखा कि मैं जब मंदिर में गई तो वहाँ पे पोलासरा में मंदिर में जाने के समय वहाँ कुछ आर्टिजन बैठे थे जो वहाँ वो पीतल के चीज़ें बना रहे थे, तो उसके पास आर्टिजन कार्ड था, तो बना बोला ये तो यहाँ की सरकार ने दिया।
जी। चीज़ें बना रहे थे।
अब ये एक आर्टिजन कार्ड के ऊपर लिखा है कि ये तो केंद्र सरकार ने बनाया है। पैंसठ लाख आर्टिजन के कार्ड पहचान पत्र टेक्सटाइल मिनिस्ट्री ने बनाए, जिसके माध्यम से उनको वर्कशीट देना, उनको टूल किट देना, उनको मार्केटिंग देना, उनको कॉमन फैसिलिटी सेंटर देना, ये कुछ होता ही नहीं है। क्योंकि उनका, उनको जो चाहिए वो वहाँ एक आया था एक एसोसिएशन, उन्होंने मुझे ऑनर करके बोला कि हम हम लोगों की इतनी डिमांड है। तब मैंने पूछा कि आपने कभी पत्र व्यवहार मेरे साथ किया नहीं, अब मैंने जान लिया है ना तो मैं मंत्रालय के तौर पर मंत्री होकर मेरे ऑफिसर्स को लेके यहाँ आई थी, ना तो रेल मंत्री का पूरा रसाला मेरे साथ था।
जी।
मैं तो एक सामान्य भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता हूँ और कार्यकर्ता के नाते मेरे सरकार की सिद्धि मेरे कार्यकर्ता को बताने के लिए आस्का लोकसभा सीट पर गई थी।
करता कि
मैं सुबह गई कोटला, कोटला के बाद गई हम लोग दूसरे दिन आस्का गए, पोलासरा गए और हिंजली गए, खलीकोट गई। और खलीकोट में भी मैंने देखा कि इतना बड़ा क्षेत्र है, जहाँ मैं स्टेशन पे उतरी थी खलीकोट का क्षेत्र, वहाँ एक ब्रिज बन रहा था। जब मैं तारातारिणी माता के मंदिर गई तो मैंने पूछा कि ये ब्रिज कैसा है जहाँ बहुत सारा किलोमीटर कवर होके लोगों का समय बच सकता है।
समझ बन सकता है, हाँ।
चार साल से वो ब्रिज ही खत्म नहीं हो रहा है। तो जो राज्य सरकार जो कुछ बना रही है वो डेवलपमेंट दिखता ही नहीं है। कहीं पे भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कहाँ कहीं पे भी रोजगार नहीं है, कहीं पे कहीं पे भी पड़े इंडस्ट्री नहीं है। तो लोग वहाँ पे जो काम करेंगे, नरेगा में इतना बड़ा भ्रष्टाचार, मतलब साइन करवा के सिर्फ उनको पैसा दे देना, वो भी बहुत बड़ा मुझे देखा गया।
मस, मशीनी काम कर रही है।
मशीनरी काम करती है और उसके माध्यम से ये सब चीज़ें मैंने देखी,
जी, ये तो जी। जी, ये तो आपने आपने देखी, मतलब ये तो ए, एक पार्ट है कि विकास और योजना और उस उसकी वास्तविकता, ये आपने प्रैक्टिकली घूम के गंजाम के विभिन्न अलग अलग जगहों में देख लिया।
देख लिया मैंने।
लेकिन आपसे एक राजनीतिक सवाल अब रहेगा कि इतना सब केंद्र सरकार दे रही है लेकिन यहाँ पे पहुँच नहीं रहा है, ये आपका आरोप है। और आपसे सवाल रहेगा कि और दो साल बाद 2024 का जो जनरल इलेक्शन है वो आने वाली है, लेकिन यहाँ पे मोदी जी का क्रेज आप कैसा दे, देख रही हैं, जैसा 2014 में था, 2019 और 2024, इन कैसा है? और यहाँ पे लोग कितना मतलब लोगों के बीच में, लोगों के अंदर कितना है?
लोगों के दिल में प्रधानमंत्री जी है। नरेंद्र भाई को एक भी बंदा ऐसा नहीं है कि जो उनको चाहता नहीं है। जब से राम मंदिर बना है, जब से 370 वाला जो आ, कलम के साथ में जो उन्होंने नए कश्मीर की रचना की है, जो इतनी जन कल्याणकारी योजना बनाई है, तो प्रधानमंत्री के प्रति सभी को सम्मान है, सभी को प्रेम है और इसके साथ में जुड़ने के लिए सब लोग तैयार भी है, अपना योगदान देने के लिए तैयार है। हाँ, जो कम्युनिकेशन गैप दिखाई देता है या तो इन्फॉर्मेशन जो दिखाई देता है, मार्केटिंग है, इसमें है सोशल मीडिया सब है, हम लोग अपन बताएंगे, जाके बताएंगे, अपना कार्यकर्ता बताएगा, हम लोग मंत्रालय के मंत्री बताएंगे कि भाई इतनी इतनी जगह है, बेनिफिशियरी का लिस्ट दे देंगे कि आप जाओ उसके यहाँ संपर्क करो कि ये सब हम लोगों ने किया है। तो बहुत सारी योजना है और हम लोग कभी चुनाव की राजनीति नहीं करते। चुनाव के बगैर बीच में जाना, लोगों को बीच में जाना हमारी आदत है। मुझे अभी बताओ यहाँ कौन सा चुनाव आने वाला है? ना तो जिला पंचायत का है, ना तो तालुका पंचायत का है, ना तो विधानसभा का है, ना तो लोकसभा का है, फिर भी मैं आई हूँ। तो यहाँ पे मैं और भी दो बार आ चुकी हूँ। पहले मैं जब पब्लिक अकाउंट कमेटी में आई थी, मैं इंडस्ट्री कमेटी के नाते आई थी। यहाँ सबसे बड़ी साड़ी अच्छी बनती है संबलपुरी साड़ी।
संबलपुरी साड़ी।
यहाँ पे हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट के सबसे ज़्यादा आर्टिजन है, आ, सबसे ज़्यादा महिला है। एग्रीकल्चर के बाद में सबसे ज़्यादा महिला अगर जुड़ी है या तो लोग जुड़े हैं, सिक्सटी फाइव लाख से ज़्यादा लोग तो रजिस्टर हो चुके हैं। जैसे टेक्सटाइल में काम करने के लिए हमारे यहाँ सूरत लोग आते हैं। यहाँ पे एक मिल देखी मैंने, बंद पड़ी है, राज्य सरकार के हस्तक है, वो चाहे तो उसको टेकअप करके रोजी रोटी दे सकते हैं।
सूरत आते हैं।
वही काम लोग आके यहाँ पे करते हैं।
हाँ।
हमारे यहाँ बहुत सारा प्रोन्स होता है, झींगा होता है, तो उसके भी बहुत सारे तालाब है। तो साइंटिफिकली उसको कैसे पकाया जाए, उसके कोल्ड स्टोरेज उसको एक्सपोर्ट किया जाए, ग्लोबल मार्केट में उसको दिया जाए, तो ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के लिए भी कुछ बना नहीं है। ना तो युवाओं को रोजगार, कल युवान भी मिले मुझे, क्या करना है मुद्रा योजना के तहत उनको कैसे स्वनिर्भर होना है। स्वनिधि योजना बनी जो कोविड के समय में एक परिवार को दस हज़ार चाहिए, अगर वो फ्रूट की सब्जी या किसी की दुकान करना चाहता है, अगर वो अच्छे से रिपेमेंट कर देता है तो दूसरा दस हज़ार मिलेगा, तीसरा बीस हज़ार मिलेगा, अभी बढ़ा के कर दिया तीस हज़ार रुपये स्वनिधि योजना के है, लेकिन दिखता ही नहीं है। चार म्यूनिसिपालिटी है यहाँ पे, तो चारों म्यूनिसिपालिटी में मुझे नहीं लगता कि ये योजना का लाभ जितना होना चाहिए इतना होना चाहिए।
तो
बाकी का एरिया रूरल है, गरीब है, खेती पर के ऊपर डिपेंड है, तो खेती के लिए मल्टी क्रॉप होना चाहिए, एक से ज़्यादा खेती कैसे हो जाए, कैसे उसको सिंचाई मिले, कैसे उसको पानी मिले, तो ये जो सपोर्टिंग इकोसिस्टम कहीं पर भी डेवलप नहीं हुई है।
जो सूरत में जो कॉटन के इंडस्ट्री है, कॉटन का इंडस्ट्री है, वहाँ पे जो Odisha से बहुत सारे लोग, गंजाम ज़िले से ही मुख्यमंत्री जी के जो चुनाव जिला है वहाँ से ही बहुत सारे लाखों लोग वहाँ पे जाके काम करते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, वो डायमंड के इंडस्ट्री में। अगर वही यहाँ पे सब बन जाए तो यहाँ पे कितना डेवलपमेंट हो सकता है, आपको क्या लग रहा है? मतलब
नहीं नहीं, वो लोग कर रहे हैं। जैसे हमारे यहाँ होता है कि उनको ये तफावत दिखता है, अगर उनके बूढ़े माँ बाप यहाँ पे रहते हैं तो उनको मिलने के लिए आते हैं। कभी कितनी महिला ऐसी है जो अकेली रहती है क्योंकि उनका पति जो काम करता है वहाँ पे, जो एक रूम के अंदर आठ दस लोग साथ में लेके बारह बारह घंटे काम करते हैं, तो वो हार्डवर्क जो वहाँ करते हैं, वहाँ उनका बारह घंटे काम करने में जितनी आमदनी होती है, अगर ऐसी ही अपॉर्चुनिटी उनको यहाँ पे मिल जाए तो वो अपने परिवार के साथ रह के और अच्छे से काम कर, कर पाएगा। और मुझे लगता है कि आने वाले आ, समय में जिस तरह से हम लोगों ने ग्लोबली प्रधानमंत्री जी की इमेज बनी, अभी अभी अमित भाई शाह ने बताया कि अगले 40 वर्षों तक भारतीय जनता पार्टी को या तो नरेंद्र मोदी जी को कोई नहीं हिला सकता, क्योंकि हमने जितनी भी योजना बनाई है वो लोगों को ध्यान में रख के, डेवलपमेंट को ध्यान में रख के और आत्मनिर्भर भारत की ओर आगे बढ़ते हुए वोकल फॉर लोकल को बढ़ावा देने के लिए करी है।
हम्म। लेकिन ये चालीस चालीस साल का शासन, ये आधार किसके ऊपर आप बोल रही हैं?
डेवलपमेंट के ऊपर, विकास के लिए जो हम लोगों ने अभी तय किया है कि अभी जो कर पाएंगे आज़ादी के अमृत महोत्सव में वर में आज का युवा पचहत्तर साल में कुछ जो करेगा वो पच्चीस साल के बाद में ऐसा भारत के निर्माण में अपना योगदान देगा जो एक वैश्विक स्तर पे एक भारत माता की जो छवि हमारे दिल में है वो उभर के आएगी।
जी, एक सवाल रहेगा कि मतलब पूर्व भारत, Odisha हो, पश्चिम बंगाल हो, झारखंड हो, बिहार हो, ये मोदी सरकार प्रधानमंत्री जी के फोकस में रहा है। Odisha के अगर बारे में बात करें तो जब भी बाढ़ आता है या कोई भी डिजास्टर आता है तो पहले ही मतलब एडवांस में ही यहाँ पे सहायता पहुँच जाती है।
नहीं नहीं, सभी जगह पे पूरा नॉर्थ ईस्ट, जम्मू कश्मीर जितने भी डेवलप नहीं हुए हैं वो राज्यों के प्रति उनकी संवेदना है।
तो हम
उनका मानना है कि हम लोगों को जिस तरह से डेवलपिंग स्टेट के साथ में जो ईज़ ऑफ डूइंग business है, जहाँ जो लाइफस्टाइल है, उसी की तरह हम लोगों को बाकी लोगों को भी साथ में लेकर चलना है।
तो
तो सभी मंत्रियों को भी पंद्रह दिन के अंदर नॉर्थ ईस्ट जाना है, सभी ऐसे राज्य में जाना है, अपनी योजना के बारे में खुद बताना है। रेलवे के बारे में तो मैंने बताया नहीं, क्योंकि रेलवे मंत्रालय के नाते हमारे पास इतनी सारी योजना है। जब अश्विनी जी खुद Odisha से है तो वो ज़्यादा आपसे बातें करेंगे, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में, जो डेवलपमेंट के साथ में, जो स्टेशन के मॉडर्नाइजेशन के साथ में हम लोग फ्रेट के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हुए उसमें भी वंदे भारत ट्रेन का मॉडल लेकर हम लोग चलते हैं, तो उसी तरह हम आगे बढ़ेंगे।
जी जी, लेकिन मैडम यहाँ पे हाँ, रेलवे को लेकर यहाँ पे एक समस्या है। आ, केंद्रीय अनुदान 2014 के बाद से जितने बार बजट हुआ है, रेलवे बजट हुआ है, अनुदान बढ़ता ही जा रहा है। मतलब Odisha के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मतलब एस्टिमेट हो रहा है, बजट एस्टिमेट हो रहा है, लेकिन उस हिसाब से यहाँ पे काम नहीं हो पा रहा है।
लैंड एक्विजिशन ही नहीं होती, यहाँ पे भ्रष्टाचार इतना है, ऐसे लोगों को काम ही नहीं करना है, क्योंकि जब तक आप रेलवे की लाइन कहीं पे भी लगाएंगे या काम करेंगे या टेंडर ओपन करेंगे तो उसके अंदर आपको जगह देनी पड़ेगी।
या हाँ,
कई स्टेशन ऐसे हैं जिनका स्ट्रक्चर ठीक नहीं है, कई स्टेशन ऐसे हैं जहाँ लिफ्ट नहीं है, कई जगह ऐसी है वहाँ फ्लाईओवर नहीं बने हैं, जहाँ पैसेंजर ट्रेन का आना जाना, कनेक्टिविटी, इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं। तो ये तो शुरुआत हो गई।
लैंड एक्विजिशन को लैंड एक्विजिशन को लेकर आप राज्य सरकार से बात करेंगे, इसको कैसे हल किया जाए इस समस्या?
हम लोग खुद ही, हम तो डेवलपमेंट की राजनीति करेंगे और आने वाले समय में उसका परिणाम आपको मिलेगा।
आखिरी आखिरी सवाल रहेगा मैडम आपसे, मतलब यहाँ पे बीजेपी सरकार में आएगी, ये बीजेपी के लोग तो चाहते ही हैं यहाँ पे सरकार में आ जाए, लेकिन बीजेपी का क्या प्लान है, एनडीए या प्रधानमंत्री जी का, नरेंद्र मोदी जी का, अमित जनता पार्टी का क्या प्लान है यहाँ पे, कैसे
भारतीय जनता पार्टी का व्याप ऐसा है कि वो ऐसे काम करते हैं कि हमारे यहाँ का संगठन बहुत अच्छा है और जो चुने हुए प्रतिनिधि जितने भी हैं वो दोनों मिलकर हम लोग प्रजा के बीच में जन कल्याणकारी योजनाओं के साथ में भारतीय जनता पार्टी की स्थिति मजबूत करेंगे और ये अगला चुनाव हम जरूर जीतेंगे।
जरूर जीतेंगे।
ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆମ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ଦର୍ଶନା ଜାରଦୋଶ, କେନ୍ଦ୍ର ବୟନ ଶିଳ୍ପ ତଥା ରେଳ ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ, ଏବଂ ସେ ଯାହା କହିବା କଥା ଯେ ଆଗାମୀ ସମୟରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ବିଜେପି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସରକାର ଗଠନ କରିବ, କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ସମସ୍ୟା ରହୁଛି କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ଯୋଜନା ଗୁଡ଼ିକ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଆସୁଛି, ଅନେକ ଅନୁଦାନ ମଧ୍ୟ ଆସୁଛି, କିନ୍ତୁ ତାହା ସଠିକ୍ ଭାବେ ପ୍ରଣୟନ ହୋଇପାରୁନି, ସଠିକ୍ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚି ପାରୁନି। ସେ ନେଇକି ସେ ଅଭିଯୋଗ ମଧ୍ୟ ଆଣିଛନ୍ତି ଏବଂ ସେ ଗଞ୍ଜାମର ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳ ବୁଲିକି ଦେଖିଛନ୍ତି Odisha ଗସ୍ତ ସମୟରେ, ଏବଂ ସେଠାରେ ମଧ୍ୟ ଅନେକ ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ମିଶିବା ସମୟରେ ସେ ଅନୁଭବ କଲେ ଏବଂ କିଛି ଚିତ୍ର ମଧ୍ୟ ଦେଖିଲେ ଯେ ସେଠାରେ ଲୋକମାନେ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ଯୋଜନା କିପରି ଭାବେ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ଯୋଜନା କହିକି ଏଠି ପ୍ରଚାର କରାଯାଉଛି ସେ ଚିତ୍ର ମଧ୍ୟ ଦେଖିଲେ। ତେବେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆମେ ମଧ୍ୟ ଆଶା କରିବା ଯେ ଆଗକୁ ମଧ୍ୟ ଯେତେବେଳେ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ Odisha ଗସ୍ତରେ ଆସିବେ ଏଠାରେ ଚିତ୍ର ହୁଏତ ବଦଳିଥିବ ନ ବଦଳିଥିବ ତା ତ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଜଣାପଡ଼ିବ, କିନ୍ତୁ ବିଜେପିର ଯାହା ଦାବି ରହିଛି, ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ମଧ୍ୟ ଯାହା କହିଲେ ଯେ ଆଗାମୀ ଚବିଶରେ ଦୁଇ ହଜାର ଚବିଶ ସାଧାରଣ ନିର୍ବାଚନରେ ବିଜେପିକୁ କେତେ ସଫଳତା ମିଳୁଛି, ସରକାର ଗଠନ କରିପାରିବ ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଏ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ତ ଆପଣମାନେ ହିଁ ଦେଇପାରିବେ, ଭୋଟର ହିଁ ଦେଇପାରିବେ। ତେବେ ସମୟ ସରିଛି, ପୁଣି ଥରେ ମ୍ୟାଡ଼ାମକୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବା ସହିତ ଏଠି ରଖୁଛୁ। ନମସ୍କାର।